मस्यमें मेरी प्रियों आज मैं ऐस टोपिक के बारे में बताना चाहता हूं मेरी प्रियों आप जानते हैं कि इस दुनिया में बहुत सारे इसे लोग हैं जो की स्राप के नसे में, बीडी सिग्रेट के नसे में और नाना प्रकार के ड्रक्स लेने में एडिक्टेड है यानि की बुरी लथ है उनको और आप जानते हैं कि जो स्राप और बीडी सिग्रेट और नाना प्रकार का जो ड्रक्स लेते हैं उनकी जिन्दिगी कैसे होती है मिरे प्रियों उनकी जिन्दिगी बहुत ही दैनिये इस्थिती में आ जाती है उनके बच्चे भूके मरने लगते हैं उनकी पत्निया भूके मरने लगती है और कपड़े फटे पुराने पहनने पड़ते हैं और यहां तक कि उनका परिवार ऐसे दैनिय इस्तिती में आ जाती कि उनको भीक भी मांगना पड़ जाता है और अपनी जिंदीगी को लोग बरबाद कर देते हैं नसा करके नानपर करके नसा में फसकर अपने जिंदीगी को बूरी तरह से बरबाद कर रहे हैं मेरे प्रियों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो मसी में हैं जिनोंने प्रभु येश्य मसी पर विश्वास किया और बप्टिश्मा भी ले लिया उन में से भी बहुत सारे इसे प्रिय भाई बेहन हैं जो सुराब के नसे में सिग्रेट, बीडी, तंबाकू और नानपरकार का ड्रक्स लेते हैं अभी भी वो इस आदत में हैं लत में हैं कई प्रिय भाई बेहनों का पूछना है कि पास्टर जी हमें नसा नहीं छूट रहा है, सुराब का नसा नहीं छूट रहा है, कुछ कहते हैं बीडी सिग्रेट का नसा नहीं छूट रहा है तो मेरे प्रियों में आपको आज बहुत सारी बातें बताना चाहता हूँ कि हम मसेही जीवन में अगर नसा करते हैं तो क्या प्रभाव पड़ता है मेरे प्रियों आज की इस वीडियो में मैं आपको नसा से छुटकारा पाने के लिए कुछ बातें बाइबिल से बताने चाह रहा हूँ और जिन्होंने हमसे पूछा है उन प्रिय भाई बेहनों को मैं जरूर बताना चाहता हूँ कि इस वीडियो के अंतर तक जरूर बने रहिएगा यदि आप मसी में हैं और आपसे सराब नहीं चूट रहा है बीडी सिगरेट नहीं चूट रहा है ड्रक्स नहीं चूट रहा है तो यह आपके लिए बहुत ही इंप्टेंट वीडियो है यदि आप परिवार में हैं और य जो आज प्रभू के वचन से हम बातें करने वाले हैं उन वचनों को उनके बीच में जरूर बाटी है और मेरे प्रियों बहुत सारे मसी भाई बहन इन सारी आदुतों से छूटना तो चाहते हैं लेकिन छूट नहीं पा रहे हैं तो आप इस वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा मेरे प्रियों में आपको परमेश्र के वचनों से अवगत कराना चाहता हूँ पहला वचन आप निकाल लीजिए रोमियों की पत्री बारा अध्याये उसका दो पद को हम पढ़ेंगे वचन में से लिखा है इस संसार के साथ रिश्य ना बनो प्रंतु तुम्हारे मन के नए हो जाने से तुम्हारा चाल चलन भी बदलता चाहे जिससे तुम परमेश्र की भली और भावती और सिद्ध इच्छा अनुभाव से मालूम करते रहो मेरे प्रियों जब हम मसी में आ जाते हैं जब हमने मसी पर विश्वास किया है तो वचन ये बताता है कि जब मैंने और आपने येश्य मसी पर विश्वास किया है तो हमने येश्य मसी को पहन लिया है पूरी तरहे से हमने पहन लिया है मेरे प्रीयों जब हम बब्टिशमा लेते हैं तो जब हम पानीमे डूबते हैं तो इसका मतलब है कि हमने अपने पुराने चाल-चलन को या अपने पुराने जीवन को उस पानीमें दफना दिया और आप जानते हैं कि जो लोग मर जाते हैं और जिसे दफना देते हैं वे फिर जी कर बाहर उटके काम नहीं करते हैं यानि कि उसका जो जीवन है वहीं दफन हो जाता है उसी परकार जब मैं और आप मसी में आते हैं और बप्टिशमा लेते हैं जब पानी में डूपते हैं तो इसका मतलब यह है कि हमने पुराने जीवन को नस्ट कर दिया है पुराने जीवन को खतम कर दिया है इस वचन के नुसार वचन में लिखा है कि संसार के सद्रिश्य ना बनो प्रन्तु तुम्हारे मन के नए हो जाने से तुम्हारा क्या चाल चलन भी बदलता जाए मेरे प्रियों जब मैंने और आपने मसी को पहन लिया तो अब वो हमारा पुराना जीवन नहीं रहा अब हमारा नया जीवन हो चुका है अब हमारा नया सोभाव नया चाल चलन नया ओड़ना उठना बेचना खाना पीना सब कुछ नया हो गया है अब पुराना सोभाव हमारा पूरी तरह से कत्न हो चुका है मेरे प्रियों बहुत सारे जो मसीही लोग होते हैं जिन्हें बहुत सारा पिने की आदत होती है लद होती है वे लोग इस बात से बहाना करते हैं कि हम नसा करते हैं तो सरीर में जाता है आत्मा थोड़ी ना नसा करती है आत्मा तो अमर है आत्मा स्वर्ग में चले जाएगी सरीर यही रह जाएगा इसलिए क्या करते हैं वो नसा करते रहते हैं लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ मेरे प्रियों जो हमारा सरीर है ना वो परमेश्य के लिए है मैं आपके लिए एक वच्चन बताना चाहता हूँ उसके बाद आपको क्लियरिटी हो जाएगा जो इस परकार नसा करते हैं मसे में होने के बाद भी ये सोचते हैं कि सरीर तो सरीर है इसमें नसा करने से कोई कुछ होने वाला नहीं है तो मैं आपको बताना चाहता हूँ फर्स्ट कुरंतियों की पत्री तीन अध्यां उसके सोला और सत्रा पत्में से लिखा है क्या तुम नहीं जानते की तुम परमेशर का मंदीर हो और परमेशर का आत्मा तुम में वास करता है यदि कोई परमेशर के मंदीर को नस्ट करेगा तो परमेशर उसे नस्ट करेगा क्योंकि परमेशर का मंदीर पवित्र है और वो तुम हो कहने का मतलब यह जो हमारा सरीर है हमारा जो जीवन है वो परमेशर का मंदीर है हम मस्य में आने के बाद किसी प्रकार का नसा नहीं कर सकते क्योंकि जब हम नसा करते हैं तो वो सरीर के अंदर जाता है और जो सरीर है वो परमेश्र का मंदीर है आप जानते हैं मेरे प्रियों जब प्रभी येश्य मस्य आराधना ले में जाते हैं और आराधना ले में जहां आराधना होनी चाहिए जहां प्राथना होनी चाहिए जहां परमीश्र का वचन होना चाहिए वहाँ पर कुछ व्यापारी व्यापार करने लगे वहाँ पर बिजनेस चालू होने लगा धंदा चालू होने लगा तो वहाँ पर प्रभी यईश्यु म मसी ने कहा परमीशर का भवन प्राथना का भवन कहलाएगा मेरा भवन प्राथना का भवन कहलाएगा परमीशर ने कहा येश्यु मसी ने कहा मेरे पिता का घर प्राथना का भवन कहलाएगा तो जो हमारा सरीर है वो प्राथना का भवन है परमीशर का मंदीर है और इस मंदीर म में लेते हैं, हमारे सरीर में लेते हैं, तो इसका मतलब है, हम अपने सरीर को गंदा कर रहे हैं, हम अपने इस जीवन को गंदा कर रहे हैं, और जो हमारे जीवन को, यानि अपने सरीर को अगर हम गंदा करेंगे, तो परमेशर भी उसे नस्ट करेगा, इसा वचन में लिखा है और जब हमने रूमियों में पड़ा तो वचन में लिखा है कि तुम्हारे मन के नए हो जाने से तुम्हारा सोभाव तुम्हारा मन भी बदलता जाए चालचलन भी बदलता जाए यानि कि अब हमारा जो सोभाव है वो मसी के अनुसार हो हमारा जो जीवन है वो मसी के अनुसार हो हमने संसार के लिए अपने आप को खतम कर दिया है पुराने सोभाव को उस पानी में डुबो दिया है खतम कर दिया है तो अब हम जो मसी में हैं इस परकार का नसा नहीं कर सकते अगर हम अभी भी नसा करते हैं अभी भी हम उस लत्में पड़े हुए हैं तो इसका मतलब है कि हम अपनी जिन्दीगी को बरबादी की और ले जा रहे हैं हम अपनी जिन्दीगी को नर्की की आगी की और ले जा रहे हैं इसलिए मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि जो मस्य में अभी है अभी भी मौका है कि हमें उन सारे गंदिलत से गंदी आदतों से हमें छूटना होगा मेरे प्रियों ये तो हुई जब हम नसा करते हैं तो हमारे जिंदगी इस परकार बर्बाद हो जाएगी लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हम इस आदत से कैसे छूटें मैं वो आपको बताना चाहता हूँ कि इस आदत से कैसे छूटें तो मेरे प्रियों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो कोई नसे से बूरे चाल चलन से किसी प्रकार के ड्रक्स से अगर छूटना चाहते हैं बचना चाहते हैं तो मेरे प्रियों रोज बाइबिल को पढ़ना सुरू कर दीजिए रोज प्रभी यश्य मसी के वचनों को पढ़ना सुरू कर दीजिए उसी के साथ साथ आप प्रात्ना करना सुरू कर दीजिए उसी के साथ साथ आप प्रभू से बाच्चित करना सुरू कर दीजिए उप्वास के साथ प्रात्ना करना सुरू कर दीजिए मेरे प्रियोंग आपकी जो लत है जो आपकी आदत है वो पूरी तरह से छूट जाएगी बहुत सारे मसीही भाई बेहन कहते हम वच्चन भी पढ़ते हैं प्राथना भी करते हैं फिर भी हमारे आदत अभी नहीं गई तो मेरे प्रियों में आपको बताना चाहता हूँ अगर आप वच्चन भी पढ़ते हैं प्राथना भी करते हैं और आप चाहते हैं कि हमारे नसे से मुक्त हो जाए तो आपके अंदर एक और कमी हैं कमी यह है कि आप सच्चे मन से परमेश्य के वच्चनों को नहीं पढ़ते हैं आप सच्चे मंद से परमेश्य से प्रात्ना नहीं करते हैं यदि आप घुटने पर आकर सच्चे मंद से परमेश्य पिता के वचनों को पढ़ेंगे और उससे प्रात्ना करेंगे कि प्रभु परमेश्य मेरी मदद करके मैं इस लट से छूट जाऊ परमेशर पिता मेरी मदद करके मैं इस राव के नसे से या इस ड्रक्स के नसे से मैं छूट जाओं पुईतर आत्मा का जब आपके उपर सामर्थ आएगा तो आप सब प्रकार के नसे सब प्रकार की आदतों से छुट कारा पाओगे क्योंकि मेरे प्रियों जो आपका जो सरीर है आपका जो जीवन है वो परमेशर का मंदीर है और परमेशर की आत्मा आपके अंदर वास करती है और जब आप सच्चे मन से छोड़ाना चाहोगे तो परमेशर आपकी जरूर मदद करेगा मेरे प्रियों परमेशर के पुईत्र आत्मा से मदद लीजे क्योंकि परमेशर के पुईत्र आत्मा हमारे लिए परमेशर से आहें भर-भर के प्रात्ना करती है वचन के अतना है इसलिए मेरे प्रियों आप पूरे सचाई के साथ बाइबल को पढ़िए और प्रात्ना किजे परमेश राप को जरूर छुट करा देगा मिरे प्रियों यदि आप आविस्वासी हैं यदि आप प्रभू को नहीं जानते हैं और आप नसे की आदुतों से छुटना चाहते हैं तो मिरे प्रियों मैं आपको बताना चाहता हूं आप प्रभी येश्य मस्य पर विश्वास कीजिए क्योंकि उसने आपको पापों से छुडाने के लिए अपने जान दी अपने लहू को बहा दिया और जब आप उसके पर विश्वास करेंगे परमेश्य के वचनों को पढ़ना सुरू करेंगे परमेश्य से प्राथना करना सुरू करेंगे परमेश्य प्रताब को भी जुढ करा देगा लेकिन उन प्रियों से भी मैं कहना चाहता हूँ कि मसी्ए में आने के बाद भी बार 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 नसा करते हैं ngay किसी प्रकारका ड्रक्स लेते हैं प्रवु के वचन को जानने के बाद भी परमिशर से प्रातना करने के बाद भी बप्तिशमा लेने के बाद भी बार बार कर रहे हैं तो आपके लिए हम कितने ही परमिशर के वचन को बता दें यदि आप सच्चे मन से छोड़ना नहीं चाहते हैं तो आप कभी भी इस नसे से आजाद नहीं हो सकते इसलिए अगर आपको पूरी तरह से आजादी चाहिए नसे से तो परमेशर पिता के वचनों को पढ़ना सुरू कर दीजे और उससे प्रातना करना सुरू कर दीजे मैं आप से वाइदा करता हूँ कि परमेशर आपको जरूर छुटकारा देगा परमेशर इन वचनों के दुआरा आप सब को बहतायत से आसीस दे परमेशर में हम नए हैं प्रभू में हम नए हैं इसलिए हमारा चाल चलन भी बदलता चला जाए परमेशर आपको बहत आसीस दे यदि आपको ये बाते समझ में आ गई है तो आपके प्रीय जनों को, आपके भाई बेहनों को, आपके रिस्तेदारों को जो नसा करते हैं उनके बीच में इस वीडियो को ज़रूर सेर किजे ताकि परमेशर उनको नसे से छुटकारा दे प्रभू आप सबको बहुत आएच से आसी दे सबको जमसी की